विल्कम इस्टूडेंट्स अगर आप Node.js में, PHP में, जीमेल का ID यूज़ करके ईमेल किसी को भेजने का कोशिस कर रहे हो, हो शकता है कुछ एरर आ रहा हो, ईमेल नहीं जा रहा हो आपका फेल हो जा रहा हो, आप Node.js में हो तो Node.js में हो तो नोड मेलर इस्तमाल करते होंगे, अगर आप PHP में हो तो PHP mailer होगा, send mail होगा, fake mail होगा, या कोई भी email भेजने वाला library आपके पास होगा, तो generally code करते वक्त हम क्या करते हैं, email ID देते हैं, और जो Gmail का password होता है, वो देते हैं mail भेजने के लिए, पहले ऐसे ही करते थे, लेकिन अब ऐसे नहीं करते, यहाँ पे आपको एक virtual password जनेरेट करके रखना होगा, उसके रद mail चला जाएगा, चाहिए आप किसी भी language में भेजते हो, कैसे जनेरेट करना हैं, वो आप जानो कि इस वीडियो में, हमारी website पे आईए, amazing courses अभी हम आपको ओफर कर रहें, आपको डिस्काउंट अभी दिया जाड़ा है, एंट अल किजिए, 100 से भी ज़्यादा वीडियो जो आपको फुल स्टेक डेवलापर बनाने में आपकी शाहता करेगा, MongoDB, AWS Cloud, Video Streaming Engine, Authentication, Mongos, ना जाने कितनी सारी चीज़े आपको शीखने को मिलेंगी इस course के अंदर, अगर आप coding में beginner हो, तो Soft Engineering Classes को जोईन कीजिए, जिसमें step by step, जिन languages को आपको पढ़ने के आवशकता है, सब आपको पढ़ने को मिलेगा, विडियो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हेट कीजिए, चलिए, सबसे पहले उस mail ID को लॉगिन कर लीजिएगा, जिसकी साहता से आप mail भेज रहे हो, setting में जाहिएगा, see all settings, account and import पे क्लिक कीजिएगा, other google account setting में जाहिएगा, security को चूज करेंगे, यहाँ दिख जाएगा, two step verification पहले इसको on करना है आपको, get started कीजिए, अपना phone number input कीजिएगा, verification code वाकर आयाएगा, उसको allow कर दीजिएगा, accept कर लीजिएगा, मतलब two step verification on कर लेना है आपको, उसके बाद यहाँ पे search bar में, ऐसे साच कीजिएगा, app password, यह दिख जाएगा link, app password का इस पर क्लिक कीजिएगा, select app में जाएगा, mail को select कीजिएगा, इसमें other को चूज करेंगे, अपनी मर्जी से कोई भी नाम देंगे, जैसे मैंने define कर दिया, web app, generate पर क्लिक कीजिए, यह रहाँ आपका password, इसी की शाहता से आप email भेज भाऊगे, चाहिए आप किसी भी language में code लिखे हो, copy कर लिजेगा, उस password को और यहाँ पर paste कर दिजे, देखे अभी मैंने code को run किया, तो email आ गया, तो इस वीडियो का language से कोई लेना देना नहीं है, जो आप किसी भी language में Gmail की ID यूज कर रहो, सब में यह configuration valid होगा, हमारी website पर जरूर आएगा, webinstitute.com, Thank you.